हेलो दोस्तों, कैसे हैं? ExamHelps में आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, कल हम एक वीडियो डाले थे कटअप पे, PRT 3.0 का कटअप हम लोग कल डाले थे, जिसमें हम सिर्फ सामान्य विषय का कटअप बताए थे, जिसमें बहुत सारे बच्चे का कमेंट आ रहा है कि सर आप उर्दू का भी कटअप बताइए, आपका कटअप काफ़ी ही ऑथेंटिक है। तो आज हम बहुत ही ज़्यादा शोध करने के बाद जो है उर्दू का कटअप भी लेकर के आ गए हैं। इसमें हम आपको उर्दू का बहुत ही विश्लेषण करने के बाद जो है फाइनल कटअप बताने वाले हैं। साथ ही साथ आपको हम सामान्य विषय का भी कटअप बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम लोग उर्दू का कटअप देखते हैं इसमें। तो देखिए, उर्दू का कटअप बहुत सारा बातों पे जो है डिपेंड आपका करता है। एक सेकेंड रुक जाइए आप लोग, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे बातों पे ये डिपेंड करता है। अगर हम बात करें TRE 1, TRE 2, तो उससे बिल्कुल ही अलग जो है आपका कटअप होने वाला है इस बार उर्दू का। और हम बात करें दोस्तों सीट का, तो कुल अगर सीट की बात करें हम इस बार जो कुल आपका सीट है उर्दू में, उर्दू में कुल सीट आपका है 6175। कितना? 6175 सीट है, जिसमें लगभग आपका मेल का जो सीट है वो है आपका 3465। कितना? 3465 मेल का सीट है। वही फीमेल की बात करें तो फीमेल का जो सीट है इस बार वो 2719, ठीक है, 2719 जो है इसमें फीमेल का सीट है, लगभग इतना सीट है, ठीक है। और देख सकते हैं अगर फॉर्म की बात करें कि कितने बच्चे इसमें अपियर हुए थे एग्जाम में, अपियर की ही बात कर लेते हैं हम। अपियर, तो अपियर लगभग आपका 12 से 13 हज़ार बच्चे जो है एग्जाम में इस बार अपियर हुए हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि कुल मिलाकर के 1,16,000 बच्चे जो है एग्जाम दिए थे PRT में इतना, ठीक है, जिसमें आपका 1,03,000 के आसपास आपका सामान्य में है। तो इधर आपका 12 से 13 हज़ार जो है आपका उर्दू में बच जाता है। तो इसमें फाइट बहुत ही कम है, मतलब एक सीट पे, एक सीट पे आपका दो स्टूडेंट है, ठीक है, एक सीट पे आपका दो क्या है, दो छात्र जो है इसमें फाइट में है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम इसमें फाइट है। तो चलिए अब हम आपको इसका जो है फाइनल कटअप वो बता देते हैं, ठीक है। TRE 1, TRE 2 को हम छोड़ते हैं उसके कटअप को, क्योंकि TRE 1 में जो है आपका यूआर में आपका गया था मेल का 54, ठीक है, फीमेल का 40 गया था। वही TRE 2 की बात करें तो इसमें फीमेल का आपका ज़्यादा चला गया था, TRE 2 में आपका 77 गया था मेल का, ठीक है, और फीमेल का आपका चला गया था 79, ठीक है। तो दो नंबर आपका ज़्यादा ही चला गया था, तो उसको आप छोड़िए। इस बार का जो सिचुएशन है इसको देखते हुए हम आपको क्या कर रहे हैं, TRE 3 का जो कटअप है उर्दू का वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग यूआर का बात करते हैं। तो यूआर में जो आपका कटअप है दोस्तों वो 60 से 62 रहने वाला है मेल का। मेल के कटअप की बात करें, एक सेकंड रुक जाइए, मेल की कटअप की बात अगर हम करें यहाँ पे तो वो आपका 60 से 62 रहने वाला है, ठीक है। ये आपको हम बता रहे हैं, इससे ज़्यादा आपका जो कटअप है वो नहीं जाएगा। वही फीमेल की बात करें तो फीमेल का जो कटअप है वो 50 से आपका 54 के बीच में ही रहेगा, ठीक है। 50 से 54 अगर आपका आ रहा है यूआर में, आप फीमेल है, उर्दू सब्जेक्ट है आपका, तो आप बिल्कुल ही सेफ है, आप अपना डॉक्यूमेंट जो है वो तैयार कर सकते हैं। वही ईडब्ल्यूएस की बात की जाए तो ईडब्ल्यूएस का जो है आपका 52 से 56, कितना बावन से छप्पन के बीच में जो है आपका ई डब्ल्यू एस मेल का कटअप रहने वाला है। वही अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल का जो है आपका छियालीस से पचास, ठीक है, छियालीस से पचास अगर आपका आ रहा है, इसके बीच में आपका नंबर है, तो आप बिल्कुल ही आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं, ठीक है। वही बीसी की बात करें तो बीसी में आपका पचास से जो है चौवन, ठीक है, पचास से चौवन बीसी मेल का पचास से चौवन आपका रहने वाला है कटअप। देख लीजिए ये कटअप आप देखिएगा जब रिजल्ट आएगा तो लगभग लगभग में यही कटअप आपका रहने वाला है, इससे ज़्यादा आपका कटअप जो है नहीं जाएगा, ठीक है, थोड़ा बहुत नीचे हो सकता है, ऊपर आपका नहीं जाएगा। अगर बीसी फीमेल की बात करें तो ये आपका तैंतालीस से छियालीस के बीच में रहेगा, ठीक है, तैंतालीस से छियालीस के बीच में आपका बीसी फीमेल का रहेगा। अब, अब ईबीसी की बात करते हैं तो अड़तालीस से इक्यावन, ठीक है, अड़तालीस से इक्यावन बीसी मेल में, ठीक है, बीसी मेल में आपका अड़तालीस से इक्यावन इस बीच में ही आपका रहेगा। वही फीमेल की बात करें तो ईबीसी फीमेल का जो है इकतालीस से छियालीस, कितना, फोर्टी वन से फोर्टी सिक्स के बीच में अगर आपका है, ठीक है, बीसी फीमेल में आप आते हैं और आपका इकतालीस से छियालीस के बीच में आ रहा है तो बिल्कुल ही आप निश्चिंत रहिए, आपका जो है फाइनल रिजल्ट आने ही वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं एससी का, तो एससी का कटअप तो दोस्तों बहुत ही कम जाएगा, समझिए एक तरह से पासिंग मार्क ही, ठीक है, लगभग आपका चालीस से इकतालीस आ रहा है तो समझिए आप क्या है यहाँ पे क्वालिफाई हो जाएंगे। वही अगर आप बात करें फीमेल का, एससी फीमेल का, तो एससी फीमेल में आपको जो है उनचालीस से चालीस जाने की पूरी पूरी संभावना है। और एसटी की बात करें तो एसटी में आपका जो है थर्टी नाइन प्लस आ रहा है, ठीक है, थर्टी नाइन प्लस आ रहा है, मेल हो या फिर फीमेल, तो आप जो है आसानी से आपका रिजल्ट हो जाएगा। तो ये तो बात रही उर्दू का। उर्दू का आपका यही कटअप रहने वाला है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, जब रिजल्ट आएगा तो आप देख सकते हैं, इससे ज़्यादा आपका नहीं जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं जनरल वाले का। उर्दू का बता दिए तो जनरल का भी बता ही देते हैं, क्योंकि एक वीडियो उसमें डाले थे तो बहुत सारे बच्चे को कन्फ्यूजन भी रह गया था उसमें, तो सोचे कि इस वीडियो में हम आपको इंक्लूड कर देते हैं, दोनों एक साथ रहेगा, अच्छा रहेगा। अब देखिए सामान्य में, सामान्य में जो है, सामान्य में लगभग एक सीट पे, सामान्य में जो है लगभग एक सीट पे चार से पाँच स्टूडेंट का फाइट है, ठीक है। तो यहाँ का क्या कटअप रहेगा कल हम आपको बता ही दिए थे, फिर से आपको हम बता देते हैं, ठीक है। तो एक सेकेंड रुक जाइए, एक सेकेंड आप वेट करेंगे, ठीक है, एक सेकेंड आप लोग वेट करेंगे। यहाँ के कटअप में जो है ना बहुत ही अंतर रहेगा, उर्दू से इस कटअप को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें जनरल की, सामान्य विषय की बात करें तो इसमें आपका कंपटीशन भी ज़्यादा है, आपको पता ही है, लगभग एक सीट पे आपका चार से पाँच स्टूडेंट का कंपटीशन जो है यहाँ पे। तो अगर यूआर का कटअप हम कल भी आपको बताए थे कि यूआर का जो है आपका सत्तर से बहत्तर रहने वाला है, कितना, सत्तर से बहत्तर अगर आपका आ रहा है यूआर में, मेल मेल की बात कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल अपने आप को सेफ मान सकते हैं। वही फीमेल की बात करें तो आपका बासठ से सड़सठ, ठीक है, बासठ से सड़सठ आपका जो है आ रहा है फीमेल में, ठीक है, तो आपका बिल्कुल ही सेफ अपने आप को आप मान सकते हैं। इससे ज़्यादा जो है आपका Cut Off नहीं जाएगा सामान्य विषय में। वही अगर ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ई डब्ल्यू एस में आपका साठ से तिरसठ, कितना, एक सेकेंड हो जाइए, साठ से तिरसठ, साठ से तिरसठ नंबर अगर आपका आ रहा है ई डब्ल्यू एस मेल में तो आप यहाँ पे अपने आप को सेफ मान सकते हैं। वही फीमेल की बात करें तो फीमेल का आपका जो है पचपन से अंठावन, इससे ज़्यादा आपका Cut Off जाने वाला नहीं है। बीसी का देखिए, बीसी मेल की बात करें तो ये पैंसठ से सड़सठ, ठीक है, आप देखिए ध्यान से, इससे ज़्यादा आपका नहीं जाएगा। पैंसठ से सड़सठ अगर आपका आ रहा है बीसी मेल में तो आप बिल्कुल ही अपने आप को सेफ मानिए, ठीक है। और फीमेल की बात करें तो फीमेल में जो है आपका अंठावन से तिरसठ, ठीक है, अंठावन से तिरसठ के बीच में अगर आपका आ रहा है बीसी फीमेल में आप आते हैं, PRT में अगर आपका अंठावन से तिरसठ के बीच में मार्क है तो आपका आसानी से जो है हो जाएगा। आप अपना डॉक्यूमेंट जो है तैयार कर लीजिए, ठीक है। इससे अगर ज़्यादा नीचे है तो आप टी आर ई फोर की तैयारी में लग सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए ई बी सी, ई बी सी की बात करते हैं, यहाँ पे बासठ से पैंसठ के बीच में जो है इनका Cut Off जाने वाला है। और ई बी सी फीमेल की बात करें तो ई बी सी फीमेल का जो है आपका तिरपन से अंठावन, कितना, तिरपन से अंठावन के बीच में अगर है तो आपका आसानी से जो है हो जाएगा। अब देखिए एस सी का, एस सी का जो है आपका अड़तालीस से पचास रहने वाला है। एस सी का अड़तालीस से पचास जो है आपका रहेगा Cut Off. वही फीमेल की बात करें तो बयालीस से पैंतालीस जो है आपका रहने वाला है। पिछली वीडियो में भी हम आपको बता दिए थे, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे बच्चे का कन्फ्यूजन था कि सर, बहुत सारे बच्चे का ये भी कमेंट आ रहा था कि सर आपका Cut Off बिल्कुल ही सही है, और कुछ बच्चे ये भी बोल रहे थे कि नहीं इससे ज़्यादा जाएगा। लेकिन देखिएगा आप Cut Off जो है इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, इससे जहाँ तक कम ही रहेगा, इससे ज़्यादा Cut Off जाने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत सारे चीज़ जो है इस पर डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत ऐसे भी बच्चे हैं ना जो आपका लैंग्वेज में भी फेल कर रहे हैं, ये आप देखिएगा, ठीक है। अब एसटी की बात करते हैं तो एसटी का जो Cut Off है दोस्तों ये आपका अड़तालीस से इक्यावन जाएगा मेल का, और फीमेल का जो है आपका चालीस से पैंतालीस के बीच में रहने वाला है। तो आप इस बात को ध्यान रखिए, अगर इस बीच में आपका नंबर आ रहा है तो आप जो है डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और इससे अगर आपका ज़्यादा कम है, एक दो नंबर कम है तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा कम है तो आप टी आर ई फोर की तैयारी में लग जाइए मन से, ठीक है, अच्छा रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक करके अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, और आपको किस विषय का Cut Off चाहिए वो आप कमेंट में बताइए। अगला वीडियो हम उस पर ज़रूर लेकर के आएंगे, क्योंकि एनालिसिस करना पड़ता है, एनालिसिस करके हम वीडियो ज़रूर लेंगे आपके लिए। तो चलिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you.